इतिहास रचने से मात्र एक रंदूर कोहली स्री लंका के खिलाब पहले T20 में बना सकते हैं 6 विश्व किर्थिमान नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल में दोस्तों इस वीडियो में हम बात कैनने वाले हैं बात और स्री लंका के बीच होने वाले T20 सीरीज के बारे में जिसमें विराट कोहली 6 विश्व किर्थिमान बना सकते हैं तो दोस्तों चलिए बिना समय गवाए वीडियो सुरू करते हैं दोस्तों भारतिय टीम वेश्ट इंडीज के खिलाब वंडे सीरीज जीतने के बात साल 2019 में स्री लंका की मेजवानी करेगा जहां पर वो स्री लंका के खिलाब 3 T20 मैच खेलेगा इस सेंकला की सिरुवात 5 जनवरी से होगी जहां इन दोनों टीमों के बीच पहला T20 मैच खेला जाएगा गुहाटी में होने वाले पहले T20 मैच में सबकी नजरे टीम इंडिया के कफ़ान विराट कोली पर होगी तो 33 रन बनाये हैं आपको बता दें कि इस T20 सीरीज ये लिए रोहिश शर्मा ने आराम दिया है यानि विराट पहले T20 में मातर एक रन बनाते ही T20 इंटरनेश्टल में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज बन जाएंगे वहें रिकॉर्ड नमबर दो की बात केने तो विराट कोली सीलंका के खिलाब 4 T20 पारी में 283 रन बना चुके हैं यानि सिर्फ 7 रन बनाते ही विराट कोली रोहिश को पचाल कर सीलंका के खिलाब सबसे ज़्यादा T20 रन बनाने वाले पहले भारतिय बन जाएंगे जब की इस सीरीज में 69 रन बनाते ही इस मामले में दुनिया के नमबर वन बल्लेबाज बन जाएंगे रिकॉर्ड नमबर 3 की बात केने तो कोली ने सीलंका के खिलाब खिले गए 4 T20 पारी में 50 प्लस इस और बनाया है यानि विराट कोली सीलंका खिला तरवदिक इंटरनेशनल रन बनाने के मामले में पाकिस्तान के यूनुस खान 3615 को पीछे छोड़ कर तीसरे इस्तान पर आ सकते हैं वहीं रिकॉर्ड नमबर 5 की बात करें तो विराट कोली ने सीलंका के खिलाब इंटरनेशनल क्रिकेट में 30 पार 50 प्लस पूर बनाया है यानि पहले T20 मैच में विराट एक अर्ध तक जड़ते ही पूरू पाकिस्तान इजमामुल हग के 30 पार की बराबरी कर लेंगे रिकॉर्ड नमबर 6 की बात करें तो विराट कोली ने T20 इंटरनाशनल में अब तक 247 चोके लगाए हैं ये लंका के खिलाब पहले T20 मैच में सिर्फ 3 चोके लगाते ही विराट इस पार्मेट में 250 चोके जड़ने वाले दुनिया के पहले बले बाच बन जाएंगे तो दोस्तों आपके अनुसार क्या कोली पाइले T20 में ये सभी विश्किर्तिमान हासिल कर सकते हैं आप हमें इसा जवाब नीचे कमेंट सक्सेर में जरूर गताईएगा ज़्यादा जानकारी और क्रिकेट की अन्य तमाम खबरों के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताथी वीडियो को लाइक और ज़्यार करना बिलकुल ना भूलें दाने बाद